महिंद्रा इलेक्ट्रिक ने महाराष्ट्र में Treo इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर लॉन्च किया है। फमे राज्य सब्सिडी के बाद इसकी एक्स-शोरूम कीमत 2.09 लाख रुपए है। Mahindra Treo की भारत में लॉन्चिंग के बाद से 13,000 से ज्यादा यूनिट्स की बिक्री हुई है। भारत में अपने सेगमेंट में इसकी बाजार हिस्सेदारी 67 प्रतिशत है। महिंद्रा का दावा है कि Treo ग्राहकों को पांच साल में 2 लाख रुपए बचाने में मदद कर सकता है। इसके रखरखाव की लागत 50 पैसे प्रति किमी है। Mahindra Treo में 8kW की बैटरी मिलती है, जो IP65 rated है, जो इसे डस्ट और वाटरप्रूफ बनाती है। लिथियम-आयन बैटरी पैक 42 Nm का टार्क जेनरेट करता है, जिससे Treo 12.7 डिग्री तक की चढ़ाई पर चढ़ने में सक्षम होता है। ऑनबोर्ड पोर्टेबल चार्जर का इस्तेमाल करके Treo को 16A सॉकेट से भी चार्ज किया जा सकता है। इसके अलावा Treo महिंद्रा फाइनेंस से 41,500 रुपये की लो-डाउन-पेमेंट स्कीम और भारतीय स्टेट बैंक से 10.8 प्रतिशत की कम ब्याज दर योजना के साथ उपलब्ध है। ग्राहक Mahindra Treo पर 7,500 रुपये के एक्सचेंज बोनस का भी फायदा उठा सकते हैं। महिंद्रा इलेक्ट्रिक मोबिलिटी लिमिटेड के सीईओ सुमन मिश्रा ने कहा, महाराष्ट्र ने अपनी ईवी फ्रेंडली पॉलिसी के साथ पहले ही इलेक्ट्रिक मोबिलिटी में बढ़त ले ली है। आज Mahindra Treo के लॉन्च के साथ मुझे यकीन है कि हम महाराष्ट्र में लास्ट मील की आवाजाही को शोर और प्रदूषण मुक्त सवारी में बदलने में मदद करेंगे।
इस मॉडल के दोनों एक्सेल पर इलेक्ट्रिक मोटर लगाया गया है। यह मॉडल 509 bhp power और 828 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क प्रदान करता है। डॉट मर्सिडीज बेंज का दावा है कि Mercedes Benz EQS electric sedan single charge पर अधिकतम 770 किलोमीटर WLTP cycle की रेंज प्रदान करती है। यह कार केवल 4.1 सेकंड में शून्य से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ सकती है और यह इलेक्ट्रिक कार 210 किलोमीटर प्रति घंटा तक की अधिकतम रफ्तार हासिल कर सकती है।